Android access restriction को किस तरीके से सॉल्व करें। तो दोस्तों Android 10 प्लस जितने भी Android वर्जन है ना, उन सब में एक कॉमन प्रॉब्लम आ रहा है कि जब हम Android के अंदर डेटा में कोई भी गेम का फोल्डर हम इंस्टॉल करने के लिए कॉपी करते हैं तो वहाँ पर एक प्रॉब्लम आ जाता है। तो उसका सोल्यूशन आप सबको कैसे करना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो अभी ये देखिए, यहाँ पर मेरा Android वर्जन 13 है और इसमें भी दोस्तों ये प्रॉब्लम है वो आ रहा है। अब ये जो ट्रिक बताने वाला हूँ दोस्तों, ये सभी Android वर्जन में काम करेगी। तो यहाँ पर ये देखिए, अभी मैंने इस फोल्डर को कॉपी कर लिया है। अभी मैं चले जाता हूँ Android में डेटा के अंदर। अब जैसे मैं इसको यहाँ पर पेस्ट करता हूँ तो ये देखिए यहाँ पर प्रॉब्लम आ रहा है कि भाई this folder has an Android access restriction. तो Android 10 प्लस जितने भी दोस्तों Android वर्जन है उन सब में डेटा फाइल में कुछ भी पेस्ट करने से यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन जो है वो लगा दिया गया है Android के द्वारा। लेकिन इसका सॉल्यूशन जो है वो आपको कैसे करना है उसके बारे में आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो पूरी देखना दोस्तों, आपका प्रॉब्लम है वो हंड्रेड परसेंट सोल्व हो जाएगा, उसकी गारंटी मैं लेता हूँ। तो अभी दोस्तों यहाँ पर आपको क्या क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो दोस्तों आप यहाँ पर बैक आ जाइए और आपको जो है एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, जो एप्लीकेशन है फाइल्स एप्लीकेशन। और फाइल्स एप्लीकेशन ही दोस्तों चाहिए होगा। इसकी लिंक भी मैं आप सबको जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो उसे आप इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो आप सब लोग चले जाइए यहाँ पर Android में डेटा के अंदर। अब दोस्तों यहाँ पर जो आप सब देख सकते हैं कि भी बहुत सारे फोल्डर्स है यहाँ पर। तो अब दोस्तों जो मैं गेम इंस्टॉल करने वाला हूँ अभी वो मैंने पहले से ही इंस्टॉल करके रखा है, तो उस फोल्डर को मैं पहले यहाँ पर हटा देता हूँ ताकि भाई कोई भी कन्फ्यूज़न यहाँ पर ना हो। तो ये देखिए, ये जो फोल्डर है वो मैं वापस इंस्टॉल करने वाला हूँ। अभी मैं इसको अनइंस्टॉल कर देता हूँ यहाँ पर। तो ये मैंने इसको यहाँ पर लॉन्ग क्लिक किया और उसके बाद मैं डिलीट कर दूँगा। तो अभी ये देखिए यहाँ पर इसको मैंने डिलीट कर दिया। तो अभी दोस्तों यहाँ पर हमारा जो मेन प्रोसेस है वो स्टार्ट होता है। तो आपको क्या करना है, थ्री डॉट के ऊपर आप सबको क्लिक करना है और यहाँ पर न्यू फोल्डर पर क्लिक कीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर APK के साथ जो डेटा होता है और उस डेटा फोल्डर का दोस्तों एक नाम होता है, जब भी आप download करते हैं तो कॉम डॉट या फिर कोई दूसरा दोस्तों नेम होता है, तो वो आपको यहाँ पर कॉपी कर लेना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर जी टी एस का जो नेम है फोल्डर का वो मैंने कॉपी कर लिया है। तो दोस्तों बिल्कुल ध्यान से आपको यहाँ पर नेम लिखना पड़ेगा, क्योंकि गलत नेम होगा तो आपका जो गेम है दोस्तों वो रन नहीं करेगा।
तो अभी हमने यहाँ पर फोल्डर बना दिया है, आधा काम हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, तो अभी हम एक बार यहाँ पर ये देख लेंगे कि भाई हमारा जो फोल्डर है वो बना है या फिर नहीं। तो ये देखिए अब हमारा यहाँ पर फोल्डर भी बन चुका है। तो अभी हमें आ जाना है वापस से Zarchiver के अंदर, और जो भी फोल्डर है दोस्तों उसके अंदर जितनी भी फाइल्स है वो आप सबको कॉपी करनी है। मैं एक बार फिर से बोलता हूँ कि फोल्डर के अंदर जो भी फाइल्स है वो आप सबको कॉपी कर लेनी है। तो यहाँ पर देखिए ये मैंने सभी फाइल को सिलेक्ट कर लिया। अभी यहाँ पर मैं इसको कॉपी कर लूँगा और android में डेटा के अंदर मैं चला जाऊँगा। एक तो बहुत सारे फोल्डर है यहाँ पर। तो अभी ये देखिए हमारा रॉकस्टार गेम्स जी टी ऐसे आ गया। तो इसके अंदर मैं कॉपी कर दूंगा और आपको दोस्तों यहाँ पर जो है कुछ परमिशन मांगेगा तो उसमें आपको एलो ही करना है हमेशा के लिए। तो अगर आप एलो नहीं करेंगे तो आपका जो कॉपी है दोस्तों वो नहीं होगा। तो यहाँ पर ये देखिए अभी हमारा कॉपी भी दोस्तों यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है और आपका काम भी दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल हो गया है। तो दोस्तों मैंने आप सबका प्रॉब्लम सोल्व कर दिया। अब आप जो है मेरे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आपको ऐसे ही वीडियोस चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही।